सभी प्यारे साथियों को राम राम। मित्रों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से RAITHAN पर। बहुत बेहतरीन तरीके से साथियों हम लोग एक क्लास और उपस्थित हुआ हूं आपके एक क्लास में। एकीकरण से समय, एकीकरण के समय राजस्थान की कौन कौन सी रियासत थी और उनके कौन कौन राजा थे, जबरदस्त ट्रिक्स के साथ मैं आपको याद करवाने जा रहा हूं, क्योंकि हम एकीकरण चरण पढ़ लेते हैं लेकिन ये दुर्भाग्य रहता है कि जहां से सवाल बनता है विद्यार्थी वहां जाने की कोशिश नहीं करता। उसे लगता है कि थोड़ा सा मुझे इसमें मेहनत करने की जरूरत है, मुझे इसमें पढ़ूंगा तो मेरा सिर दर्द होगा, वो नहीं जाएगा, फिर शॉर्टकट ढूंढने की कोशिश करता है। सफलता शॉर्टकट से नहीं मिलती है, मैं आप लोगों को क्लियर बता दूं। जबरदस्त देखिए आप लोग, और वो भी एक शानदार ट्रिक्स के साथ, और हमारे साथ लगातार जुड़िए आप लोग RAITHAN पर। समस्त आप लोगों को नोट्स RAITHAN के ऐप पर निःशुल्क अवेलेबल है ई बुक के रूप में। RAITHAN का ऐप डाउनलोड करना है, फ्री स्टडी मटेरियल में जाना है, आराम से पढ़ना है। आपका मन करे कि सर ये प्रिंट हमें घर मंगवाने हैं तो बिल्कुल आपको स्पाइरल बाइंडिंग के साथ आपकी जो फोटो कॉपी का चार्ज है न्यूनतम उसमें आपके घर पहुंच जाएंगे तीन से चार दिन में। आइए साहब, तो एकीकरण के समय राजस्थान की जो स्थिति थी मित्रों, वो उन्नीस रियासतें, तीन ठिकाने और एक केंद्र शासित प्रदेश था। हालांकि दाता ठिकाना था उसे गुजरात में मिलाया गया, पालनपुर, ईडर और विजयनगर ये रियासतें गुजरात में मिलाई गई, लेकिन उन्नीस रियासतें हम लोग मान के चलते हैं, इनका विलय यहाँ हुआ। तो उन्नीस रियासतें, तीन ठिकाने और एक केंद्र शासित प्रदेश। क्लियर? तो ये थी। सबसे पहले हमें मालूम होना चाहिए कि साहब ये जो रियासतें हैं उन्नीस की उन्नीस, वो उन्नीस रियासतों का नाम हमें पता होना चाहिए। तो मैंने एक शानदार ट्रिक्स दिया, ये नोट्स आप लोगों को अवेलेबल है निःशुल्क, आप लोग ई बुक के रूप में अवेलेबल है। ये देखिए कि हमें ए बी सी डी सीखनी है। क्या सीखनी है हमें? ए बी सी डी सीखनी है। तीन चार बार आप उच्चारित करेंगे कि हमें ए बी सी डी सीखनी है। देखिए हमें ए बी सी डी सीखनी है। बाबू की झाड़ू को परसाटों से सीखेंगे। किसे सीखेंगे? बाबू की झाड़ू को परसाटों से सीखेंगे। और ये कहां मिलेगा? उदयपुर में। कौन ले गए? जे जे बी, तीन बार जे एक बार बी। कहां ले गए? सिरोही से सीखते हैं। ए बी सी डी बाबू की झाड़ू को परसाटों से उदयपुर में जे जे बी सिरोही से सीखते हैं। ठीक है, अब तोड़ेंगे, देखो अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर, चार तो ये हो गई। बांसवाड़ा, बूंदी, किशनगढ़, झालावाड़, डूंगरपुर। बांसवाड़ा, बूंदी, किशनगढ़, झालावाड़, डूंगरपुर, ये हो गया। इसके बाद हम लोग बात करें कोटा, प्रतापगढ़, शाहपुरा, टोंक हो गया, फिर उदयपुर हो गया, और फिर हमारे पास तीन बार जे, जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर, और एक हमारे पास क्या बचा? सिरोही बचा। तो उन्नीस रियासतें आप लोगों को ये मालूम हुई। अब उन्नीस रियासतों के जो राजा हैं, कौन से राजा हैं, क्या है, वो मैं थोड़ा सा आप लोगों को यहाँ एक शानदार तरीके से पढ़ाने जा रहा हूं। आप सभी का मन चाहिए और क्लास को आप लोग शेयर करेंगे साथियों, लाइक करेंगे आप लोग, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा परिवार का हिस्सा बनेंगे।
देखिए ए बी सी डी ये मत्स्य संघ वाली चार रियासत है। जैसे जैसे चरण मिलेंगे वैसे वैसे हम लोग इनको लिखते चलेंगे और उसी हिसाब से हमने इनको सेट किया है ताकि एक एक चरण पढ़ते समय आपको दिक्कत नहीं आए। अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर, एबीसीडी को तोड़ा, चार रियासत हो गई मत्स्य संघ वाली। इनके राजा देखिए, आपको हम तेज नहीं है अलवर वाले, लेकिन आपको कई बार लगेगा, लगता होगा है नहीं हम लोग कि अलवर वाले बड़े तेज होते हैं। अलवर वाले तेज होते हैं तो यहां का राजा तेज सिंह हुआ। भरतपुर पूर्वी राजस्थान में है और उत्तर प्रदेश के चिपता हुआ है, तो हम लोग कहेंगे भरतपुर में ब्रज भाषा बोली जाती है। करौली में गणेश पाल वासुदेव, धौलपुर में उदय भान सिंह, भान हम सूर्य को बोलते हैं और उदय हो ही गया कि धौलपुर में उदय भान सिंह, धौलपुर में उदय भान सिंह यानी सूर्य का सबसे पहले जो उदय होता है धौलपुर में होता है, भान, उदय भान सिंह। तो उदय जो भान सिंह है वो कहाँ है, का है धौलपुर का, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। बांसवाड़ा, बांसवाड़ा और डूंगरपुर एक साथ याद करेंगे। देखो डूंगरपुर का लक्ष्मण सिंह था, बांसवाड़ा का चंद्रवीर सिंह था। डूंगरपुर का कौन था? लक्ष्मण सिंह था और बांसवाड़ा का चंद्रवीर सिंह था। डूंगरपुर का लक्ष्मण सिंह और बांसवाड़ा का चंद्रवीर सिंह। राम और लक्ष्मण दो भाई, लेकिन राम चंद्रमा के समान दिखाई देता है, तो राम की जगह हम चंद्रवीर बोलेंगे। चंद्रवीर सिंह और लक्ष्मण सिंह दो भाई, और डूंगरपुर बांसवाड़ा दो भाई। बांसवाड़ा बड़ा है, डूंगरपुर छोटा है। चंद्रवीर यानी राम बड़ा है और लक्ष्मण छोटा है, तो चंद्रवीर सिंह बांसवाड़ा का और लक्ष्मण सिंह हो गए डूंगरपुर का। ठीक है, अब मैं कहूं यहां चंद्रवीर सिंह हो ही गए। यहां देखेंगे आप लोग साथियों कि ये आप लोगों के जो विलय पत्र पर हस्ताक्षर हो रहे थे, मैंने कुछ विशेष भी इनके साथ ही जोड़ा है, नोट्स में ऐड कर दिया है मैंने, तो विशेष भी यहीं साथ जोड़ रहा हूं मैं कि ये जो धौलपुर राजा है ये सबसे बुजुर्ग था और इसलिए इसको मत्स्य संघ का राजप्रमुख बनाया गया चारों में से, और इन्होंने सबसे अंत में हस्ताक्षर किए थे 14 अगस्त 1947 को। 19 रियासतों में सबसे अंत में हस्ताक्षर यही कर रहे हैं। बांसवाड़ा का राजा कह रहा है कि मैं मेरे मृत्यु के अधिपत्र पर हस्ताक्षर कर रहा हूं, डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूं। ये चंद्रवीर सिंह का कथन है। मैं कहूंगा अरे भाई बूंदी कौन खाएगा, बाबू की झाड़ू को परसाटो, तोड़ ली मैंने, साइड में लिखा हुआ है नो रियासत है। बूंदी, बूंदी कौन खाएगा? जो बहादुर होगा। तब हम खा लेंगे। मैं कहूँ पांच किलो एक कैंडिडेट को खानी पड़ेगी। बोले गुरुजी ना पड़े पार, घर ले जा खा लेंगे, घर भी नहीं ले जाने दूंगा, यहीं खाने दूंगा। तो बूंदी का बहादुर सिंह। किशनगढ़ और शाहपुरा दो रियासत ऐसी थी जो छोटी थी, तोप सलामी का अधिकार नहीं है, नहीं था उनको, तो उनका नाम एक जैसा था राजाओं का। किशनगढ़ शाहपुरा एक ग्रुप था कि तोप सलामी का अधिकार नहीं। सुमेर सिंह और सुदर्शन सिंह, किशनगढ़ का सुमेर सिंह था, शाहपुरा का सुदर्शन सिंह था। झालावाड़ वाले कहते हैं साहब हम हरीशचंद्र हैं, यानी हरीशचंद्र महासागर एक परियोजना भी आपने पढ़ी होगी, तो झालावाड़ का कौन हो गया? हरीशचंद्र हो गया। ठीक है, इसके बाद डूंगरपुर का लक्ष्मण सिंह मैंने याद करवा दिया आप लोगों को। और ये झालावाड़ सबसे नवीन रियासत है, मैंने आपको पढ़ाया है 10 अप्रैल 1838 को राजस्थान की सबसे नवीनतम रियासत थी, वो आपके झालावाड़ है। 10 अप्रैल 1838 को इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है, डूंगरपुर का लक्ष्मण सिंह हो गया। कोटा, कोटा शिक्षा के क्षेत्र में बहुत भारी है, कोटा शिक्षा के क्षेत्र में बहुत भारी है, तो उस जमाने में भीम था, था तो कोटा का भीम सिंह हो गया। प्रतापगढ़ का कई जगह हमें राम सिंह मिलता है, कई जगह अंबिका प्रताप भी हमको मिलता है, लेकिन ज्यादातर राम सिंह है। शाहपुरा का सुदर्शन सिंह जो ये बताया मैंने, वो सबसे पहले अपने राज्य में उत्तरदायी शासन की स्थापना करते हैं और ये क्षेत्रफल और जनसंख्या दोनों में ही सबसे छोटी रियासत थी। क्षेत्रफल में उस जमाने में मारवाड़ सबसे बड़ी थी, जनसंख्या में जयपुर, और दोनों में छोटी थी वो शाहपुरा थी। चाहे जनसंख्या की बात करें, चाहे आप लोगों से क्षेत्रफल की बात करें। ओके, टोक मोहम्मद फारूक अली, फारूक अली खा, मुस्लिम रियासत एक ही थी टोक, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। उदयपुर महाराजा भूपाल सिंह, नाम सुना है आप लोगों ने, महाराज प्रमुख रहे थे ये, महाराज प्रमुख, राज प्रमुख तो रहे लेकिन महाराज प्रमुख इनके लिए पद बनाया गया था उन्नीस सौ उनचास में, और 1955 में इनके निधन के साथ ही समाप्त हो गया था। सबसे प्राचीन रियासत। सवाई मानसिंह द्वितीय आपको मालूम है, राज प्रमुख जो राज्यपाल का दायित्व था वो उन्होंने 1956 तक पूर्ण किया। जयपुर का था, नाम सुना है आप लोगों ने। जोधपुर का राजा मोहम्मद अली जिन्ना के बहकाव में आके पाकिस्तान में जाना चाहता था और रेड क्लिफ सीमा रेखा कूद के जाएगा, माना कि तारबंदी है, तो वही आदमी जा सकता है जो उड़ना जानता हो, और उड़ना तो हनुमान जी जानते थे। तो ध्यान रखिए आप लोग, हनुमंत सिंह है, हनुमंत सिंह, हनुमंत सिंह यहां का राजा था। जैसलमेर जवाहर सिंह, रघुनाथ सिंह मिलता है हम लोगों को। तो बीकानेर के महाराजा शार्दुल सिंह जो सबसे पहले विलय पत्र पर हस्ताक्षर किया था, लेकिन हम लोग यहां जवाहर सिंह पढ़ते हैं। सिरोही, सिरोही गुजरात में ले जाना चाहते थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। हमने सिरोही वालों से पूछा, भाई तुम्हें डर नहीं लगता? बोले साहब हमें कोई डर नहीं है, हम इधर जाएं तो पूजा, हम जाएं इधर पूजा, हमारे तो पूजा ही होनी है। तो साहब ध्यान रखना, सिरोही वाले हैं ना, वो डर ए मानी नहीं, बेमानी डर, इनको कोई डर नहीं था, यानी अभय सिंह। ओके, तो ये हो गए। अब हमारे पास देखिए आप लोग दो तीन घंटे का काम है, दिन का काम है आप लोगों का, और वो कितनी आसानी से बहुत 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 कम समय में हमने कवर कर लिया। ये है साथियों RAITHAN, ये है RAITHAN की पहचान। RAITHAN क्या कर रहा है राजस्थान में, वो आप लोगों को दिखाई दे दिया होगा पांच मिनट की क्लास में। अब हमारे पास तीन ठिकाने हैं, तीन ठिकाने जो रियासत छोटे थे, ठीक है। तीन ठिकानों में नीमराना अलवर हो गया, लावा उस जमाने में जयपुर में था, वर्तमान में टोंक में है, कुशलगढ़ बांसवाड़ा में। तो तीन ठिकानों के राजा भी आपको मालूम होना चाहिए। ऊपर अलवर आएगा, फिर बीच में लावा आएगा, नीचे कुशलगढ़ बांसवाड़ा भौगोलिक दृष्टि से। तो ऊपर राजेंद्र को बैठा दीजिए, नीचे हरेंद्र को बैठा दीजिए, ऊपर राजेंद्र को, नीचे हरेंद्र को बैठा दीजिए आप लोग। तो यहां पे आप लोगों के राजेंद्र हो गया, लावा ये आपका नीचे हमने हरेंद्र को बैठा दिया। लावा कह रहा है मेरी गिनती, बोला तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा, तुझे साथ ही नहीं रखेंगे, तेरा नाम वैसे ही भूगोल में बदनाम है। इसने कहा यार ठाकुर साहब हम एक ही वंश के तो दीपक हैं भाई, आप भी ठिकाने हम भी ठिकानेदार, क्यों? तो लावा ने क्या कहा, हम एक ही वंश के दीपक हैं, ठाकुर वंश प्रदीप सिंह, ठीक है, राव हरेंद्र को, तो ऊपर राजेंद्र नीचे हरेंद्र। और एकमात्र जो हमारा केंद्र शासित प्रदेश था वो अजमेर मेरवाड़ा था साथियों, जिसको विधानसभा को हम धारा सभा कहते थे, और वो धारा सभा में तीस विधानसभा सीटें हुआ करती थी और उनका विलय राजस्थान विधानसभा में एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन कर दिया गया था। अजमेर मेरवाड़ा केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा समाप्त करके राजस्थान का छब्बीसवां जिला अजमेर को बनाया गया था। तो कैसा लगा आप लोगों को हमारा प्रयास, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, क्लास को लाइक करना, शेयर करना और मेरी तरफ से घर वालों को राम राम जरूर कहना साथियों। अलवर वाले सर हैं अशोक सर, उन्होंने बिल्कुल राम राम कहा है और हमें आश्वस्त किया कि हम अच्छा करेंगे साथियों। और टेलीग्राम को ज्वाइन करें, ये पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम पर मिलती रहेंगी। आप सभी को राम राम, धन्यवाद साहब, थैंक यू.